Hello friend, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल मिश्रा पे। दोस्तों, आज हम आप सभी को batane ja rahe hain berojgari bhatta क्या है और कैसे मिलेगा। तो दोस्तों, आप सभी आज का न्यूज़ देख सकते हैं, बेरोजगारों को अगले पाँच वर्षों तक स्वयं सहायता भत्ता मिलेगा। अगर दोस्तों आप बेरोजगार हैं और आप इंटर पास हैं तो आपको एक हज़ार रुपये की राशि हर माह के रूप में berojgari bhatta के रूप में आपको मिलेगा दो साल तक के लिए, क्योंकि दो साल के अंदर में आप कोई अपना रोजगार खोज सकें और तब तक आपको एक एक हज़ार रुपये महीना के रूप में गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा। तो दोस्तों, आज हम is video में आपको पूर्ण जानकारी देंगे, आप सभी is video को पूरा देखें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो लेके आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जा सके और आप उस वीडियो का लाभ ले सकें। तो दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको शिक्षा विभाग, योजना एवं विकास विभाग एवं श्रम संसाधन विकास, इस पोर्टल पे आपको आ जाना है। इस पोर्टल पे आने के लिए दोस्तों इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से डायरेक्ट इस लिंक पे आ सकते हैं। उसके बाद से आप देख सकते हैं विकसित बिहार के साथ निश्चय, आर्थिक हल युवाओं को बल के अंतर्गत राज्य के युवाओं के लिए बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की योजना, उसके बाद से मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना, उसके बाद से कौशल युवा कार्यक्रम। ये तीनों जो गवर्नमेंट स्कीम चला रही है, इन तो तीनों स्कीम का आप लाभ ले सकते हैं। लेकिन अभी आपको मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता के बारे में हम आपको पूर्ण जानकारी दे देते हैं दोस्तों। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक ऑनलाइन, अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और आप इसका ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले न्यू एप्लीकेशन registration पे क्लिक करना होगा। वहाँ पे आपको एप्लीकेशन registration करना होगा। रजिस्ट्रेशन आप जैसे कीजिएगा तो आपके नंबर पे, मोबाइल नंबर पे यूजर आईडी और पासवर्ड आएगा। इसमें अब आपको यूजर आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर लॉगिन कीजिएगा तो आप फिर से वहाँ पे पूरा अपना डॉक्यूमेंट डालकर सेव लीजिएगा तो आपका रजिस्ट्रेशन जो है पूरा हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन पूरा होने के बाद से दोस्तों आपको एक सॉफ्ट कॉपी प्राप्त होगा। उस सॉफ्ट कॉपी को आपको क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना एवं कुशल युवा प्रोग्राम के आवेदन, ऑनलाइन आवेदन करने के साठ दिनों के अंदर अनिवार्य रूप से किसी भी कार्य दिवस को सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे के बीच में सारे दस्तावेज डीआरसीसी पहुंचकर दस्तावेजों का सत्यापन कराना सुनिश्चित करें। आपको ऑनलाइन करने के बाद से दोस्तों 60 दिनों के अंदर में आपको डीआरसीसी में जाकर अपना दस्तावेजों का सत्यापन कराना जरूरी है। अब दोस्तों गाइडलाइन पे क्लिक करके देख लेना है कि इसमें क्या-क्या लगेगा और कैसे क्या क्या करना है। तो यहाँ पे गाइडलाइन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का एक इंटरफेस खुलेगा। अभी इसमें आपको मुख्यमंत्री निश्चय सहायता भत्ता योजना पे आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक न्यू टैब ओपन होगा और एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा। उस पीडीएफ फाइल को दोस्तों आप सभी एक बार पूरी तरह से समझ लीजिए कि उसमें क्या-क्या लगेगा, कैसे क्या करना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ फाइल आपके सामने डाउनलोड हो चुका है। अब इसमें आपको समझ लेना है कि इसमें क्या-क्या, कैसे कैसे क्या करना है। एक बार पूरी तरह से हिंदी में है, आपको पूरी तरह से पढ़ के समझ लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना के सफलतापूर्वक कार्यान्वयन एवं जिला निबंधन के रूप में। यहाँ पे आप एज देख सकते हैं दोस्तों, 20 से 25 वर्ष के बेरोजगार युवाओं को रोजगार तलाशने के दौरान सहायता के तौर पर एक हज़ार रुपये प्रति माह की दर से स्वयं सहायता भत्ता दो वर्षों के लिए दी जाएगी। यहाँ पे आपका एज दोस्तों 20 से 25 के अंदर आना चाहिए। 20 से 25 के एज अं-, अंदर होगा तभी आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, तभी आपको इसका सुविधा मिल सकता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना के उद्देश्य 20 से 25 वर्ष आयु वर्ग के 12वीं कक्षा उत्तीर्ण बेरोजगार युवक युवतियों को रोजगार तलाशने के दौरान स्वयं सहायता भत्ता की राशि प्रदान कर आर्थिक मदद करना है। स्वयं सहायता भत्ता की राशि का भुगतान योग्य आवेदक को प्रति माह एक हज़ार रुपये राशि दी जाएगी। अब इसमें आपको देखना है दोस्तों इसमें डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेगा। इसके लिए आपको और नीचे आना है और इसमें आप अपना डॉक्यूमेंट में क्या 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 लगेगा यहाँ पे आप देख सकते हैं। स्वयं सहायता भत्ता हेतु इच्छुक युवाओं को जिला निबंधन केंद्र पर आवेदन जमा करते समय अपने आवेदन पत्र के साथ निम्नलिखित कागजातों के छाया प्रति की स्वप्रमाणित प्रति संलग्न करनी होगी। बारहवीं कक्षा का आपका सर्टिफिकेट लगेगा दोस्तों। इसके बाद से आपको टेंथ का सर्टिफिकेट जन्म प्रमाण के लिए लगेगा। उसके बाद से आवासीय प्रमाण पत्र लगेगा। उसके बाद से किसी भी बैंक का खाता संख्या लगेगा जिसमें आपका पैसा जो है जा सके। खाता बैंक पासबुक की प्रथम पृष्ठ की छाया प्रति जिसमें आवेदक का नाम, पता, बैंक खाता संख्या एवं संबंधित बैंक शाखा का आईएफएससी कोड स्पष्ट रूप से दिख रहा हो। उसके बाद से आधार कार्ड लगेगा। इसके बाद से दोस्तों काउंटर पर प्राप्त स्व अभिप्रमाणित आवेदन पत्र एवं आवश्यक कागजातों की छाया प्रति अभिलेख के रूप में रख ली जाएगी एवं कंप्यूटर में सॉफ्ट कॉपी में संबंधित आवेदक एवं उसके साथ स्कैन कर जोड़े गए मूल कागजातों को ऑनलाइन ही केंद्र में चिन्हित सहायता प्रबंधक को अंतरित कर दिया जाएगा। सभी स्तरों पर आवेदक के अग्रसर या निष्पादन हेतु समयानुसार विधि निर्धारित की जाएगी तथा इसका भुगतान भी सुनिश्चित कराया जाएगा। तो आप सभी देख सकते हैं दोस्तों, उसके बाद से केंद्र के प्रवेश द्वार पर मे आई हेल्प यू का भी काउंटर होगा, जहां से आप किसी भी प्रकार का जानकारी आप वहां से ले सकते हैं। अब आपको दोस्तों डीआरसीसी ऑफिस कहाँ है, आपके ज़िले में कहाँ पे डीआरसीसी ऑफिस बना हुआ है, इसके भी हम बता दे रहे हैं आपको कि जी कैसे चेक करना है और वहाँ पे कैसे जाना है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर भी हम कैसे निकालेंगे, इन सारे चीज़ों के बारे में हम आपको पूर्ण जानकारी देंगे। तो वीडियो पे अभी आप बने रहें। अब इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे आप नीचे आइएगा, इस पीडीएफ फाइल में नीचे आने पे आपको नीचे जब आइएगा तो आपको एक फॉर्म मिलेगा, जिसमें जिस फॉर्म को आप ऑफलाइन भी डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल कर आप ऑफलाइन भी भर के जमा कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन नहीं करना चाहते हैं तो उस फॉर्म को प्रिंट आउट करके ऑफलाइन भरकर ऑफलाइन भी वहाँ पर डायरेक्ट जमा कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यही फॉर्म है, यहाँ पे अपना फ़ोटो साटना है और इस फॉर्म को पूरा भर के सारे डॉक्यूमेंट को लगाकर वहाँ पे आप डायरेक्ट जमा भी कर सकते हैं। जमा करने के बाद से दोस्तों आपको एक पावती रसीद भी प्राप्त होगा, तो वहाँ पे आपको रसीद मिल जाएगा। अब आपको करना क्या है कि डीआरसीसी ऑफिस कहाँ है, इसके लिए आपको कॉन्टैक्ट अस जो यहाँ पे दिख रहा है, आपको कॉन्टैक्ट अस पे आपको क्लिक कर लेना है। आप कॉन्टैक्ट अस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक न्यू टैब ओपन होगा। उस टैब में आपको आपके पूरे बिहार का जितने भी ज़िले हैं और डीआरसीसी ऑफिस जहाँ जहाँ भी है आप यहाँ का यहाँ पे खुल जाएगा, उनका कॉन्टैक्ट नंबर और उस मैनेजर का नाम भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो आप अपना यहाँ पे ज़िला जो है चूज कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, शैलेंद्र कुमार पांडे हमारे ज़िले का जो है डीआरसीसी ऑफिस का मैनेजर है और इनका एड्रेस जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, इनका पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पे दिख रहा है, Areraj road, road Bettiah ITI training centre, यहाँ पे सब चीज़ देख रहा है। अब आपको इसी एड्रेस पे जाना है और डीआरसीसी ऑफिस में आपको अपना जो भी कागजात है वो सभी जमा करके वेरीफाई कर लेना है। वहाँ से जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा दोस्तों तो आपके खाते में हर माह एक एक हज़ार रुपये की राशि आपको प्राप्त होगा। तो अगले वीडियो में दोस्तों हम इसका ऑनलाइन कैसे करेंगे उसके बारे में हम पूरी स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना के आपको बताएंगे कि आपको ऑनलाइन कैसे करना है। अभी तो आपको ऑफलाइन और कागजातों के बारे में हम जानकारी दिए हैं, लेकिन इसके नेक्स्ट वीडियो में आपको ऑनलाइन कैसे करना है इसके बारे में हम आपको पूर्ण जानकारी देंगे। तो आप सभी इस चैनल पे बने रहें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी हम इस तरह का वीडियो लेके आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जा सकें और आप उस वीडियो का लाभ ले सकें। थैंक्स।